अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त mutton paya की रेसिपी। इसमें जो चीज़ें जाएंगी वो हैं डेढ़ किलो के करीब mutton के पाए, साथ ही इसमें जाएगा हस्ब ज़रूरत पानी, कुकिंग ऑयल जाएगा इसमें, एक बड़े साइज़ का टमाटर, एक कप दही, दो दरमियाने प्याज, एक टेबलस्पून कुटा धनिया, दो टेबलस्पून क्रश्ड जिंजर, गार्लिक दस क्लोव्स, गरम मसाला एक टीस्पून, आधा टीस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून रेड चिली पाउडर। यहाँ पे मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है। इसमें सबसे पहले डालेंगे mutton के पाए, साथ ही इसमें जाएगा टमाटर, दो प्याज कटी हुई, गार्लिक, लाल मिर्च का पाउडर चला गया। अब डाला है इसमें नमक और आखिर में हल्दी। अब हम इसमें तकरीबन चार से पाँच कप पानी डालेंगे और इसको ढककर पकाएंगे जब तक कि हमारे पाए फिफ्टी परसेंट तक गल जाते हैं। जी तो पाए हमारे गल गए हैं फिफ्टी परसेंट तक। सबसे पहले मैं टमाटर का छिलका डिस्कार्ड करूँगी। इसके बाद इसमें जा रहा है कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल के साथ ही इसमें जाएगा दही तकरीबन एक कप और दो टेबलस्पून अदरक कुटा हुआ। ये चीज़ें डालने के बाद हम इनको भूनेंगे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट। बहुत अच्छा सा इसको भूनेंगे। इसको तकरीबन बीस मिनट हो गए हैं भुनते हुए। ये देखें, कितना अच्छा ऑयल छोड़ दिया है इन्होंने। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। मैं तकरीबन एक जग पानी डालूँगी इसमें, जिसमें हमारे पाए हंड्रेड परसेंट तक गल जाएं और हमें जितना इसमें ग्रेवी या शोरबा चाहिए हो हम उसके अकॉर्डिंग पानी डाल देंगे। अब इसको हंड्रेड परसेंट तक गलने तक पकाएंगे। पाए गल गए हैं बहुत अच्छे से। अब इसमें मैं डाल रही हूँ कुटा धनिया और गरम मसाला और पाँच मिनट के लिए इसको दम पे रखेंगे। माशाल्लाह से आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी लुक आई है पायों की। आप इसको रोटी या नान के साथ सर्व करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।